हिजबुल्ला के भीशण हमलों के बावजूद इसराइली फौज लेबनान से अपने कदम पीछे खीचने को तैयार नहीं है वहीं दूसरी तरफ हिजबुल्ला के डिप्टी चीफ शेख नईम कासिम ने एलान कर दिया है कि अब वक्त आ गया है कि पूरे इसराइल में हमले किये जाए आईडियाफ पर अलकावजा के पास एक बहुत ही बड़ा हमला किया हिजबुल्ला का कहना है कि इस हमले में आईडियाफ के कई जवान मारे गए और घायल हुए हैं हिजबुल्ला के मताबिक 16 अक्टूबर 2024 को शाम करीब 5 बच कर 40 मिनट पर ओधेशे और मरकाबा कस्बों के बीच इसराइली सैनिक इकठा हो रहे थे तब ही उनके उपर रोकेट फायर कर दिये गए और इसी दोरान आयताल शहाब रम्याल क्वाजा के ट्राइंगल पर हिजबुल्ला और आईडियाफ के बीच तगड़ी भिड़न्त हुई है हिजबुल्ला के मुताबिक यहाँ पर आईडियाफ के एक हेलिकॉप्टर ने मरत और घायर सैनिको को रेस्क्यू करने की कोशिश की थी दूसरी तरफ इसराइली मीडिया का कहना है कि इसी दोरान हाइफा के रामबन अस्पताल में आठ हेलिकॉप्टर उत्रे जबकि बाकी बैलेंसन टेल शुमेर अस्पताल में उत्रे इसराइल के चैनल 13 के मुताबिक कुल 44 सैनिको को रामबन लाया गया जबकि अन्य पांच को बैलेंसन अस्पताल में भरती कराया गया आपको बता दे की अलकावजा में हिजबुल्ला के लडाकों ने आईडियेफ के उपर मशीन गन से हमला किया जिसकी वज़ा से इसराइली सेना को भारी नुकसान होने की खबर है हिजबुल्ला के मुताबिक उसने साफाद शहर पर भी रॉकेटों का एक पूरा जथा फायर किया हिजबुल्ला ने इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया है इस वीडियो में हिजबुल्ला के एक के बाद एक कई मिसायल फायर होते दिखाई दे रहे है जिसकी वज़ा से सफाद में हवाई हमलों के साइरन बजने लगते हैं हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने यिफ्ता सेटलमेंट पर भी भीशन बंबारी की है हिजबुल्ला का दावा है कि उसने रामिया शेहर के पास आईडियफ के एक मेरकावा टैंक पर गाइड़ेड मिसाइल से हमला किया और इस हमले के बाद उसके लड़ाकों ने कारमेल सेटलमेंट पर भी रॉकेटों का एक पूरा जथा फायर किया और इस अटैक के कुछी दिर बाद मिसगावाम में जब इसराइली सैने के कठ्था हो रहे थे तब उनके उपर भी हमला किया गया हिजबुल्ला का कहना है कि शाम होते होते उसने फिर से मिसगावाम पर रॉकेटों का एक पूरा साल वो फायर किया और इस हमले के बाद जब आईडियफ के जवान वादी होनीन में इखटा हो रहे थे तो उन पर हिजबुल्ला ने एक बड़ा रॉकेट हमला किया हिजबुल्ला के मुताबिक उसने दक्षणी लेबनाद में इसराइल के दो ड्रोन्स पर जमीन से हवा में हमला करने वाली मिसाईले दागी जिसकी वज़ा से इन ड्रोन्स को पीछे हटना पड़ा और इसके बाद खालित वर्दे में जब आईडियफ ने फिर से इक खटा ह पर दोने की कोशिश की तो उनके उपर भी रॉकेटों का एक पूरा जथा फायर कर दिया गया वाल ने वाल